Hello everyone, today we'll talk about WPW syndrome that is Wolff Parkinson White syndrome. ये वाला जो syndrome है ये री एंट्री का एक एग्जाम्पल हम लोग करते हैं एनाटॉमिकल री एंट्री में। आपने अगर पैथोफिजियोलॉजी वाली वीडियो देखी है किसकी एरिथमिया की, तो आपको उसमें मैंने आपको बताया था कि एनाटॉमिकल री एंट्रीज होती हैं जिसकी वजह से टेकीकार्डिया होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं and that will cause arrhythmia. तो ये डब्ल्यू पी डब्ल्यू syndrome आज हम डिटेल में पढ़ेंगे। ये पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि नॉर्मल पाथवे क्या है। नॉर्मली ये जो एस ए नोड है वो फायर करती है एवरी पॉइंट एट सेकेंड्स, उसके बाद जो है इम्पल्स पूरे के पूरे एट्रियम में ट्रैवल करती है। From them, from there it will go to the AV node, और जो एवी नोड है वो स्लो करवाती है कंडक्शन, उसके अंदर डिले आता है एक, और फिर एवी नोड से बंडल ऑफ हिज और पुरकिंजे सिस्टम के थ्रू नॉर्मली वो चले जाती है पूरी के पूरी वेंट्रिकल्स में। ये जो पुरकिंजे सिस्टम है और ये जो बंडल ऑफ हिज का सिस्टम है ये काफ़ी फास्ट कंडक्शन करता है। एवी नोड स्लो कर रहा है, बंडल ऑफ हिज फास्ट कर रहा है। इसका एक तो है कि क्यों कर रहा है, क्या रीज़न क्या है। एवी नोड करता है स्लो कंडक्शन ताकि ये जो ऊपर का एट्रियम है वो कॉन्ट्रैक्ट आराम से कर सके, पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्ट कर सके और वेंट्रिकल में ब्लड को दे सके। तो इन दोनों में अगर हम देखें कि ये जैसे एवी नोड है और ये बंडल ऑफ हिज और पुरकिंजे फाइबर्स में ऐसा क्या डिफरेंस है जिसकी वजह से उनकी इम्पल्सेस जो हैं स्लो या फास्ट कंडक्ट, कंडक्ट हो रही हैं। तो एवी नोड में यू कैन सी यहाँ पे कितने नंबर ऑफ सेल्स हैं, ज़्यादा हैं, और इसमें देख लो वन टू थ्री तीन सेल्स हैं बस, एक ही इतने ही डिस्टेंस में। ज़्यादा नंबर ऑफ सेल्स हैं तो मतलब उसे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा। डिस्टेंस तो सेम है लेकिन उसे पहले इसमें से निकलना पड़ेगा, फिर इसमें से निकलना पड़ेगा, इसमें से, और इसमें क्या है सीधा निकलना पड़ेगा। तो इसकी जितनी वॉल्स आ रही हैं उतनी ऑब्स्टेकल्स हैं, उसमें से उसको पास करना पड़ रहा है, लेकिन इसमें यहाँ यहाँ। सेकेंड जो चीज़ उन्होंने बताई है that is less number of gap junctions और इसमें more number of gap junctions. Gap junctions क्या होते हैं, जैसे कि ये एक सेल है और ये एक सेल है, इन दोनों के बीच में जो कनेक्शंस है ना, क्योंकि gap is a connection right, तो वो जो गैप जंक्शंस हैं वो जितने होंगे उतना ही ईजिली वो जो चीज़ है वो इसके अंदर चली जाएगी, मतलब कि इम्पल्स जो है वो ऐसे चली जाएगी। लेकिन ये एवी नोड के अंदर less number of gap junctions हैं, वो भी एक फैक्टर हो गया। तीसरा फैक्टर है कि इनके जो सेल्स हैं एवी नोड के, उनका डायमीटर कम है और ये बंडल ऑफ हिज के जो डायमीटर है वो ज़्यादा है। ऑब्वियस सी बात है फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि जो, जो चीज़ ज़्यादा डायमीटर में ज़्यादा है तो उसके अंदर रेजिस्टेंस जो है वो कम आएगी और इसके अंदर जो डायमीटर जिसका कम है उसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा आएगी। तो ये भी है कि रेजिस्टेंस ज़्यादा हो रही है इसलिए इम्पल्स स्लो ट्रैवल करेगी।
लास्ट जो चीज़ है that is R M P जो है that is resting membrane potential जो ए वी नोड के अंदर है that is minus sixty और इसके अंदर है minus ninety minus ninety milli volt पे क्या होता है कि जो फास्ट सोडियम चैनल्स होते हैं ना, वो ओपन हो जाते हैं और वो कंडक्ट करते हैं। जब सोडियम वाली इम्पल्स ट्रैवल करती है तो फिर ये ट्रैवल होता है, ये वाली इम्पल्स होती है। लेकिन जो एवी नोड वाली होती हैं उसके अंदर ये जो फास्ट सोडियम चैनल्स हैं वो क्लोज रहते हैं, तो इसलिए इसमें फास्ट कंडक्शन नहीं होती क्योंकि सोडियम चैनल्स जो हैं इस आरएमपी पे, इस मिली वोल्ट पे, इस वोल्टेज पे वो क्लोज रहते हैं। तो ये हमने डिफ्रेंशिएशन कर ली ताकि हमें पता लग जाए कि एवी नोड में स्लो कंडक्शन हो रही है। मेनली शुरू करते हैं वुल्फ पार्किंसन वाइट syndrome. ये एक एक्सेसरी पाथवे है। एक्सेसरी मतलब कि एक नॉर्मल जो पाथवे है that is AV node वाला, एक्सेसरी पाथवे is कि इसके अलावा कोई भी पाथवे that is accessory. अब इस केस में क्या हो रहा है, एक्सेसरी पाथवे है हमारा बंडल ऑफ केंट। ये आपको जो ये वाला दिख रहा है ना, this is bundle of Kent and this is an accessory pathway. इसमें जो इम्पल्स ट्रैवल करती है वो यूनिडायरेक्शनल भी हो सकती है, वो बाई डायरेक्शनल भी हो सकती है। यूनिडायरेक्शन में भी दो टाइप्स की हो सकती हैं, एंटीग्रेड या रिट्रोग्रेड। एंटीग्रेड मतलब कि वो ऊपर से नीचे आ रही है, रेट्रोग्रेड मतलब कि वो नीचे से ऊपर जा रही है। या तो ये हो सकती है या तो दोनों ही, ऊपर से नीचे भी आ सकती है, नीचे से ऊपर भी जा सकती है इम्पल्स, वो बाई डायरेक्शनल भी हो सकती है। अब ये जो बंडल ऑफ केंट है ये most commonly left free wall पे होता है। उसके बाद हम बोलते हैं कि पोस्टीरियरली सेप्टल वाले एरिया में होता है, उसके बाद राइट फ्री वॉल। तो ऐसे मोस्ट कॉमनली मान लो फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो है वो लेफ्ट फ्री वॉल पे बंडल ऑफ केंट लोगों में मिलता है। और ये जो बंडल ऑफ केंट है ये कई लोगों में कंजेनिटली प्रेजेंट होता है, मतलब बर्थ से ही ये प्रेजेंट है। तो ये जो है ज़रूरी नहीं है कि बर्थ से ही सिम्टम शो करे। इसमें बंडल ऑफ केंट में क्या होता है, इसका एक चीज़ है कि ये फास्ट कंडक्शन करता है देन एवी नोड। हमें पता है एवी नोड डिले करवाती है ताकि एट्रियम जो है वो आराम से कॉन्ट्रैक्ट हो सके, ताकि ब्लड सारा वेंट्रिकल में आ जाए, तो फास्टर कंडक्शन करवाती है ये एवी नोड से। लेकिन इसका रिफ्रैक्टरी पीरियड जो है वो लॉन्गर है than AV node. Refractory period हमने बताया था कि क्या होता है, जब जो सोडियम चैनल्स हैं वो इनएक्टिव होते हैं, वो कंडक्ट नहीं कर सकते, इसलिए वो रिफ्रैक्शन में, क्योंकि सोडियम चैनल जब कंडक्ट करेंगे तभी वो डीपोलराइजेशन होगी। रिफ्रैक्टरी पीरियड में कंडक्शन नहीं होती है, इसीलिए that is उसका जो बंडल ऑफ केंट है उसका जो रिफ्रैक्टरी पीरियड है वो लॉन्गर है, लेकिन वो फास्ट कंडक्ट कर रहे हैं then एवी नोड। हमारा यहाँ पे जो कंपैरिजन हो रहा है वो एवी नोड के साथ हो रहा है। अब क्या होता है इसमें, नॉर्मली क्या हुआ कि ये जो ऐसे नोड है इसने फायर किया, इसने दोनों जगह से फायर किया, इधर भी फायर किया और इधर भी फायर किया।
अब ये जो एवी नोड है यहाँ से भी जा रही है, यहाँ से भी जा रही है, लेकिन हमने बोला कि ये जो बंडल ऑफ केंट है इसमें कंडक्शन फास्टर हो रही है, तो इसका मतलब है कि यहाँ से सबसे यहाँ पे पहले आ जाएगी और यहाँ पे अभी एवी नोड अपना डिले कर रही है, लेकिन तब तक बंडल ऑफ केंट नीचे आ जाएगी, फास्टर हो जाएगी। क्यों इसमें फास्टर होती है बंडल ऑफ केंट में? क्योंकि ये जो बंडल ऑफ केंट है ये नॉर्मल मायोकार्डियल जो सेल्स हैं उसकी बनी हुई है, और मायोकार्डियल सेल्स में क्या वेलोसिटी होती है? मॉडरेट। हमने बोला जो एवी नोड है वो स्लो है, जो नॉर्मल एट्रियम वेंट्रिकल सेल्स है वो मॉडरेट है, और जो ये बंडल ऑफ his और ये जो पुरकिंजे सिस्टम है ये फास्ट कंडक्शन है। तो इसलिए ये जो अगर myocardium normal ventricle atrium myocardium से बना हुआ है तो that is कि वो मॉडरेट वेलोसिटी करेगा, लेकिन एवी नोड के कंपैरिजन में फास्टर। तो बंडल ऑफ केंट क्या है? ये एक एक्सेसरी पाथवे है जो एट्रियम को वेंट्रिकल के साथ कनेक्ट करेगा, जैसे कि एवी नोड करता है। तो इसमें इम्पल्स जो है वो पहले आ गई और एवी नोड में अभी बची हुई थी। जब ये इम्पल्स वेंट्रिकल में आई तो उसने ये वाला एरिया जो है वो एक्साइट कर दिया। That is known as pre excitation of the ventricle. अब ये जो वेंट्रिकल की एक्साइटेशन हो रही है ये ऑब्वियसली अपने ही स्पीड से करेगा, और अपनी इसकी स्पीड हमने क्या बोली? मॉडरेट। तो इसकी जो एक्साइटेशन होती है वेंट्रिकल की वो मॉडरेट वेलोसिटी से होती है। नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली ये वाला जो पुरकिंजे सिस्टम और ये बंडल ऑफ his है, ये जो वेंट्रिकल को इम्पल्स ट्रैवल करवाते हैं, कंडक्शन करवाते हैं, वो फास्ट होती है, इसमें मॉडरेट होगी। तो इस केस में कौन फास्ट हुआ? पुरकिंजे सिस्टम। और उस केस में जब ए, यहाँ से एट्रियम से वेंट्रिकल तक जाना था तो तब कौन फास्ट हुआ, एवी नोड या ये बंडल ऑफ केंट? तब बंडल ऑफ केंट। लेकिन जब वेंट्रिकल में ही इम्पल्स ट्रैवल करनी है तब हमारी नॉर्मली बंडल ऑफ his करवाती थी, और अब कौन करवाएगी? कुछ कुछ पार्ट में, कुछ पार्ट में, ये वाले पार्ट में कौन करवाएगी? बंडल ऑफ केंट। तो इस केस में फास्ट कौन हुआ? Bundle of His. Alright. तो जब ये इम्पल्स जो है वेंट्रिकल में ये वाला एरिया जो है प्री एक्साइट हो जाएगा, तब तक क्या हुआ कि यहाँ से इम्पल्स जो है वो ट्रैवल कर एवी नोड तक आ गई। एट्रियम से वेंट्रिकल में जो इम्पल्स जा रही है वो फास्ट आएगी as compare to AV node bundle of Kent में, लेकिन जो bundle of Kent pre excitation कर रहा है वेंट्रिकल की वो मॉडरेट होगी वेलोसिटी, नॉर्मल से कम होगी वेलोसिटी। क्लियर? अब जैसे कि यहाँ पे देख लो, ये वेव जो थी ये नॉर्मल थी, ये पी वेव आई एट्रियम की डीपोलराइजेशन, ये जो बीच में लाइन आई है that is P R interval, ये क्या है? ये सजेस्ट करता है एवी नोड का डिले, इतने टाइम जो है वेंट्रिकल तक नहीं पहुंची इम्पल्स। उसके बाद जब इम्पल्स पहुंची तो एकदम से एब्रप्ट हुआ, क्योंकि एवी जो कि बंडल ऑफ his है वो बहुत ही फास्ट कंडक्शन करता है, इसलिए एकदम से ये जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वो एकदम से आया।
लेकिन इस केस में क्या हुआ, नॉर्मल पी वेव आई। अब इस केस में ये जो पी आर इंटरवल था ये वाला, ये नहीं आया क्योंकि एवी नोडल डिले है ही नहीं, क्योंकि जो इम्पल्स है वो कहाँ से जा रही है, वो जा रही है बंडल ऑफ केंट से, वो पहले ही बंडल ऑफ केंट से चली जाएगी। तो बंडल ऑफ केंट से गई तो इसीलिए ये ऊपर चला गया। और ये ऊपर क्यों गया, नॉर्मली क्या होता है ऐसे जानी थी, लेकिन अब क्या हुआ, ऐसे गई है। क्यों? क्योंकि अब मॉडरेट वेलोसिटी है, क्योंकि ये अब कहाँ से जा रही है, बंडल ऑफ केंट से जा रही है, ना कि पुरकिंजे सिस्टम से जा रही है। P R interval, P R interval shortened है because कि वो एवी नोड से नहीं जा रही। डेल्टा वेव आ रही है, लेजी ऑनसेट है, क्योंकि ये लेजी हो रहा है, लेजी ऑनसेट है, क्यों? क्योंकि वो पुरकिंजे सिस्टम या बंडल ऑफ हिस से नहीं जा रही। ये रीजंस हैं। Wide Q R S complex बन जाएगा, क्यों? क्योंकि डेल्टा वेव आ रही है, इसीलिए जो Q R S complex normal बनता है उससे वाइड हो जाएगा। एक बार ये यहाँ पर चल जाए उसके बाद फटाफट हो जाएगा, क्योंकि ये वाला जो पार्ट है ये कौन करेगा, ये उसके बाद जो इम्पल्स है वो बंडल ऑफ केंट से नहीं बंडल ऑफ हिस से आएगी। तो ये तीन जो है, पी आर इंटरवल शॉर्ट होना, डेल्टा वेव का आना, वाइड क्यू आर एस complex का बनना, this is W P W pattern. ज़रूरी नहीं है कि जिनके अंदर डब्ल्यू पी डब्ल्यू पैटर्न हो उनके अंदर सिम्टम्स भी डेवलप हो, उनके अंदर टेकीकार्डिया भी हो, नहीं ज़रूरी। लेकिन अगर डब्ल्यू पी डब्ल्यू syndrome के साथ साथ री एंट्रेंट टेकीकार्डिया शुरू हो जाए तब जो है उसको बोलते हैं हम लोग W P W syndrome. All right, अब डब्ल्यू पी डब्ल्यू syndrome में क्या होता है कि एक्टोपिक फोकाई बन जाता है। एक्टोपिक जिनके अंदर ये वाली चीज़ें होती हैं ना, बंडल ऑफ केंट जैसे कि एबनॉर्मल पाथवेज होते हैं, उनके अंदर एक्टोपिक फोकाई बनने का रिस्क ज़्यादा होता है। वो एक्टोपिक फोकाई क्या करता है, इरिटेटेड फोकस ऑफ ऑटोमेटिसिटी, मतलब कि वो ऑटोमेटिक अपने आप है, वो अपने आप ही जो इम्पल्स है वो ओरिजिनेट करेगा। अब ये जो है ये दो टाइप्स के हो सकते हैं, ऑर्थोड्रोमिक, एंटीड्रोमिक। इनमें क्या होता है, ये जो बंडल ऑफ केंट होता है हर इंसान में ये डिफरेंट है। ज़रूरी नहीं है कि जो एक चीज़ हम एक इंसान के लिए पढ़ रहे हैं वो दूसरे के लिए बंडल ऑफ केंट की प्रॉपर्टीज़ सेम हो। इनकी प्रॉपर्टीज़ वेरी करती हैं, इनकी फंक्शनल प्रॉपर्टीज़ कि ये कितने इम्पल्स पे रीजनरेट करेगा कंडक्शन, कितने इम्पल्स पे ये वो हो जाएगा, रिफ्रैक्टरी पीरियड में जाएगा, कितने टाइम तक ये रिफ्रैक्शन शो करेगा, ये हर एक में डिफरेंट होता है। तो दो केस हमने ले लिए, एक केस हमने लिया जिसमें एवी नोड जो है वो रिफ्रैक्टरी पीरियड इसका लॉन्ग है, जैसे कि ये केस, इसमें एवी नोड का रिफ्रैक्टरी पीरियड लॉन्ग है, और ये केस इसमें बंडल ऑफ केंट का रिफ्रैक्टरी पीरियड लॉन्ग है। तो जिसका लॉन्ग है ऑब्वियसली उसमें तो इम्पल्स जाएगी नहीं, तो इस, इस केस में क्या हुआ कि एवी नोड से इम्पल्स ट्रैवल करती है। जब एवी नोड से इम्पल्स ट्रैवल करेगी तो जो पी आर इंटरवल होगा वो नॉर्मल होगा, राइट।
अब जब वो इधर से आई वेंट्रिकल में, ऑब्वियसली वेंट्रिकल में उसने इम्पल्सेस दी, तो जब वो वापस गई तब तक क्या हुआ कि ये जो ये वाला हमारा पाथवे है जो कि बंडल ऑफ केंट है, तब वो रिफ्रैक्टरी पीरियड से बाहर आ गया, वो एक्टिवेट हो गया। तो अब क्या होगा, यहाँ से इम्पल्स जो है दोबारा से चली जाएगी। अब दोबारा से इसने इम्पल्स दी और वही सर्कल दोबारा से जनरेट हो गया, तो ये साइकिल्स रिपीट होने लग गए। और एंटीड्रोमिक में क्या हुआ, अब ये इसमें एवी नोड का रिफ्रैक्टरी पीरियड है, मतलब कि यहाँ से जो इम्पल्स जाएगी वो ब्लॉक हो जाएगी क्योंकि ये रिफ्रैक्शन पीरियड में है, ये इनएक्टिव है। तो इसमें हमने इधर इम्पल्स दी, ये इसका रिफ्रैक्टरी पीरियड कम था तो इसने स्टार्ट कर दिया जाना, तो ये ऐसे इसका साइकिल जो है वो इस तरीके से घूमेगा। अब ये जो साइकिल्स हैं, मान लो अगर पॉइंट थ्री सेकेंड के, अगर नॉर्मली जो है वो पॉइंट एट सेकेंड का होता है, मान लो इसमें पॉइंट थ्री सेकेंड का हो गया, तो सिक्सटी सेकेंड में पॉइंट थ्री हमने डिवाइड कर लिया तो कितने बीट्स आएंगे, कितने साइकिल्स आएंगे, that is two hundred beats per minute, that is tachycardia. अब ये जो है ये इंक्रीज़ भी कर सकती हैं, अगर हम लोग पॉइंट थ्री की जगह पॉइंट टू ले लें, पॉइंट जो भी हमने ले लिया, उस हिसाब से क्या हुआ कि अगर ज़्यादा, ये all it all depends upon the characteristic of the bundle of Kent कि वो कितनी जल्दी इम्पल्स ट्रैवल कर रहा है, कितनी जल्दी उसका रिफ्रैक्टरी पीरियड ख़त्म हो रहा है, ये उसके ऊपर डिपेंडेंट होता है। तो अगर मान लो 250 तक पहुंच गया, 300 तक पहुंच गया, तो फ्लटर्स आ जाएंगे, फिब्रिलेशंस हो जाएंगी, तो that is tachycardia. इसको हमने ब्रेक करना हो इस सर्किट को तो हम क्या करेंगे, हम एवी नोड को ब्लॉक कर सकते हैं, या फिर हम लोग ये जो पाथवे है, ये जो एक्सेसरी पाथवे है, उसे हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। अब ये जो डिस्ट्रक्शन है वो हमें पता होनी चाहिए कि कहाँ पे है, तभी हम उसको एग्जैक्टली डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी ट्रीटमेंट देकर, रेडियो फ्रिक्वेंसी ट्रीटमेंट। कुछ अलग कुछ बातें जो मैंने आपको ऊपर बताई कि ऑर्थोड्रोमिक जो पाथ था, जैसे कि ये, जिसमें जो इम्पल्स है वो एवी नोड से ही जा रही थी, अगर एवी नोड से जा रही है तो मतलब उसका पीआर इंटरवल नॉर्मल है, कोई प्री एक्साइटेशन नहीं हो रही। प्री एक्साइटेशन कब होती थी, जब वो बंडल ऑफ केंट से चले जाता था पहले ही, और उस प्री एक्साइटेशन मतलब आराम आराम से ये एक्साइट हो रहा है, और जब थोड़ा सा एरिया बस होता है एक्साइट, उसके बाद एवी नोड पे ये जो बंडल ऑफ हिज है वहाँ पे आ जाती है इम्पल्स, और फिर वो करता है वेंट्रिकल को डीपोलराइज। तो वो जो कुछ पार्ट जो बंडल ऑफ केंट करता था that was pre excitation. इस केस में क्या हो रहा है, ऑर्थोड्रोमिक के केस में सारा का सारा एवी नोड ही कर रहा है उसको कंडक्ट, तो इसीलिए नो प्री एक्साइटेशन। इम्पल्सेस जो हैं वो कहाँ से आ रही है, एवी नोड से आ रही है, it and it is going back through bundle of Kent, bundle of Kent के थ्रू वापस जा रही है। तो इसमें जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स बनेगा that is normal. Antidromic वही हमने यहाँ पे किया, इसमें इम्पल्स कहाँ से जा रही है, इसमें बंडल ऑफ केंट से जा रही है, तो मतलब कि इसका जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स होगा वो वाइडन होगा पूरा का पूरा। जो हमने पहले किया था ये वाले एरिया में, यहाँ पे हमने यहाँ तक किया था बस डेल्टा वेव, उसके बाद हमने फटाफट से आर और एस दे दी थी, क्योंकि अब ये जो आर और एस जो हो रही थी ये हो रही थी बंडल ऑफ हिज की वजह से, क्योंकि बंडल ऑफ हिज अब आ चुका था एक्शन में। ये डेल्टा वेव थी बंडल ऑफ केंट में, लेकिन ये वाला जो री एंट्रेंट वाला फिनोमिनन है दैट इज़ एंटीड्रोमिक, ये वाला, इसमें सारा का सारा जो है बंडल ऑफ केंट ही कर रहा है वेंट्रिकल को डीपोलराइज। तो बंडल ऑफ केंट तो आराम आराम से करता है, बंडल ऑफ हिज करता था बहुत ही फास्ट, तो बंडल ऑफ केंट ने आराम आराम से करना, इसीलिए पूरा का पूरा क्यू आर एस वाइडन होगा, ये नहीं कि सिर्फ डेल्टा वेव, पूरा का पूरा क्यू आर एस होगा। और इसमें जो इम्पल्स है हमने देखा बंडल ऑफ केंट से जा रही है। एवी ब्लॉकर्स, जो एवी नोड है उसके ब्लॉकर्स हम लोग नहीं दे सकते, they are contraindicated in atrial fibrillation that microcircuit, that is contraindicated in atrial fibrillation. क्यों? क्योंकि एट्रियल फिब्रिलेशन का मतलब है, जैसे कि ये हमने बनाया तो एट्रियम के अंदर काफ़ी सारे माइक्रो सर्किट्स डेवलप हो गए, मतलब कि जो एट्रियम है उसके अंदर ही काफ़ी सारे एक्टॉपिक फोकाई, एक नहीं काफ़ी सारे डेवलप हो गए हैं और वो अंदर ही अंदर एक दूसरे में ही सर्किट्स बना रहे हैं, जैसे कि यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ पे, यहाँ पे अलग, मतलब अलग सर्किट्स चल रहे हैं उनके माइक्रो सर्किट्स। तो उस केस में क्या होता है कि अगर एवी नोड है और ये बंडल ऑफ केंट है, हमने अगर एवी नोड को ब्लॉक कर दिया तो सारे के सारे जो इम्पल्सेस है वो कहाँ से जाएंगी, वो जाएंगी बंडल ऑफ केंट से, और बंडल ऑफ केंट में तो कोई भी डिले होता ही नहीं है। तो फिर एवी नोड को अगर हम ब्लॉक कर देंगे तो सारी की सारी जो इम्पल्सेस जो यहाँ पे फ्लटर वाले, फ्लटर वाले हैं, फ्लटर मतलब 250 से अबव, 250 से और 350 के बीच में जो हार्ट बीट्स हैं वो सारी की सारी वेंट्रिकल में ट्रैवल कर देगी। हमें एट्रियम से डर नहीं लगता, हमें वेंट्रिकल की फिब्रिलेशन से डर लगता है। क्यों? क्योंकि वेंट्रिकल की फिब्रिलेशन जब होगी तो फिर कार्डियक आउटपुट जो है वो बहुत कम हो जाएगा। कार्डियक आउटपुट कम होगा तो ब्रेन को बहुत ही कम सप्लाई मिलेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, ब्रेन को कम सप्लाई मिलने की वजह से वो सिंकोपी शो करेगा। सिंकोपी मतलब कि fainting, loss of consciousness. Syncope के बाद कोमा में जा सकते हैं और ब्रेन डेथ हो सकती है। सो यार this was about Wolff Parkinson White syndrome, जो वेरी करता है लोगों में और जिसके सिम्टम्स वेरी करते हैं। जब तक टेकीकार्डिया ना हो हम उसे सिंड्रोम नहीं बोलते, उसे डब्ल्यू पी डब्ल्यू पैटर्न बोलते हैं। So if you have any query regarding this topic you can ask, and if you like the video please subscribe. Thank you.